स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube चैनल स्टडी टिप्स पर। तो दोस्तों आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों आज का डेट है 23 मई 2021 और daily current affairs वाले सीरीज में मैं प्रीतम आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूं। दोस्तों आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकती है मैं आप लोगों के सामने आ, आप लोगों के सामने लेकर हाजिर हुआ हूं। दोस्तों ये सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों फर्स्ट वाला फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है, नेशनल एंटी टेररिज्म डे कब मनाया जाता है, यानी कि नेशनल आतंकवाद विरोध दिवस कब मनाया जाता है। तो दोस्तों इसका सही जवाब है 21 मई। इसका सही जवाब है 21 मई को नेशनल एंटी टेररिज्म डे मनाया जाता है। और दोस्तों ये किस लिए मनाया जाता था, तो इस, इस दिन 21 मई को ही राजीव गांधी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे, राजीव गांधी उन्नीस सौ इक्यानवे में 21 मई के दिन इनकी हत्या कर दी जाती है और उसी दिन से नेशनल एंटी टेररिज्म डे मनाया जाता है दोस्तों। और उनके ही वो जो हत्या किया गया है उनके ही याद में इस डे को मनाया जाता है दोस्तों। और 21 मई को ही यानी कि थर्ड फ्राइडे, मई के थर्ड फ्राइडे में नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे मनाया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि मई मंथ है तो इसके जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है, मैं जैसे ही ये मई मंथ खत्म होगा आपके लिए वो मई के सारे इंपॉर्टेंट डेज लेकर आऊंगा दोस्तों। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ये जो फीफा अंडर 17 2022 वाला महिला विश्व कप का आयोजन दोस्तों भारत में कराया जाएगा, फीफा वाला। तो इसका आयोजन 2021 में ही होना था, तो ये कोरोना के कारण इसको रद्द कर दिया गया और इसे इसका आयोजन भारत में, और ये इसका सातवां संस्करण है दोस्तों। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का ये सातवां संस्करण है। बात करते हैं फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख जो कि स्विट्जरलैंड में है दोस्तों। और फीफा के अध्यक्ष कौन है, तो जियानी इन्फेंटिनो साहब इसके अध्यक्ष हैं दोस्तों। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में देखिए दोस्तों, एक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा जी जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो किस आंदोलन से संबंधित थे? चिपको आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन, होम रूल आंदोलन। तो इस इनको कौन नहीं जानता है दोस्तों। ये हमारे समाज के लिए बहुत ही बड़ी क्षति है, इनका जो निधन हुआ इस इनके बहुत ही बड़ी क्षति मानी जा, जा सकती है दोस्तों। चिपको आंदोलन के ये क्या रहे हैं, चिपको आंदोलन से ये संबंधित थे और इनको ये जो सुंदरलाल बहुगुणा थे इनको पर्यावरण मित्र, वृक्ष मित्र, पर्यावरण के गांधी, ये सारा कुछ उपाधि से इसको सम्मानित किया जा सका है, कहा जाता था दोस्तों। चिपको आंदोलन जो था एक पर्यावरण रक्षा का आंदोलन था। यह भारत के उत्तराखंड राज्य और उस समय ये उत्तर प्रदेश का भाग था दोस्तों। तो किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए चिपको आंदोलन किया था दोस्तों। वे राज्य के वन विभाग के ठेकेदारों द्वारा वनों के कटाई का विरोध कर रहे थे और उन पर अपना परंपरागत अधिकार जता रहे थे। ठीक है, यह आंदोलन उस समय के उत्तर प्रदेश के चमोली जिले में सन 1973 में प्रारंभ हुआ था। एक दशक के अंदर यह पूरे उत्तराखंड क्षेत्र में फैल गया। और चिपको आंदोलन की एक मुख्य बात यह थी कि इसमें स्त्रियों ने भारी संख्या में भाग लिया था। स्त्रियों ने भारी संख्या में भाग लिया था। इस आंदोलन की शुरुआत 1970 में भारत के प्रसिद्ध पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा साहब, जिनका कि निधन हो गया है दोस्तों, और कॉमरेड गोविंद सिंह रावत, चंडी प्रसाद भट्ट तथा श्रीमती गौरा देवी के नेतृत्व में हुई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिपको आंदोलन में वृक्ष से चिपक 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 कर महिलाएँ चारों ओर खड़ी हो जा हो गई है इस तरह से। तो महिलाओं ने भी इसमें बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। तो हम लोगों ने देख लिया ये दूसरा क्वेश्चन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों चक्रवात यास, यानी कि जो चक्रवात यास है, साइक्लोनिक स्टॉर्म यास, इसका नाम किस देश के द्वारा दिया गया है? तो दोस्तों इसका नाम ओमान के द्वारा दिया गया है, ओमान के द्वारा। इससे पहले एक जो तूफान आया था, चक्रवाती तूफान ताउते, ठीक है, तो उसका नाम किसने दिया था? उसका नाम दिया था म्यांमार ने। और ताउते का मतलब क्या होता है ये आप लोगों को हमें बताना है। और यास का मतलब होता है फ्रेग्रेंस, यानी कि सुगंध, ठीक है, और इंग्लिश में इसका मतलब होता है जैस्मीन, ठीक है दोस्तों। तो ओमान की बात आती है तो ओमान का जो, ओमान का क्या है ये कैपिटल क्या है दोस्तों? ओमान का कैपिटल है मस्कट, और यहाँ की करेंसी क्या है? तो ओमानी रियाल चलती है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस यानी कि इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी डे कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये मनाया जाता है 22 मई को। इसका थीम क्या था इस बार, इसका थीम क्या रहा है? तो we are the part of the solution. तो बायोडायवर्सिटी डे का को 22 मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। इसका थीम रहा है we are the part of the solution. चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। डिजिटल ऋण प्रसंस्करण प्रणाली की शुरुआत किस बैंक के द्वारा की गई? तो ये है, इसका सही उत्तर है आईडीबीआई बैंक, यानी कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक जो है, ठीक है, उसका जो उसने ऋण डिजिटल ऋण लोन वाला ये क्या किया है, सिस्टम का शुरुआत किया है आईडीबीआई बैंक ने। और इसका टैगलाइन क्या है? बैंक ऐसा दोस्त जैसा, बैंक ऐसा दोस्त जैसा। और अगर आईडीबीआई का आपसे हेडक्वार्टर पूछे दोस्तों तो आईडीबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई, और इनके इनके चेयरमैन कौन है? इनके चेयरमैन है mister M R Kumar. IDBI के चेयरमैन कौन है? Mister M R Kumar. तो दोस्तों आपको याद रखना है mister M R Kumar IDBI के चेयरमैन है और डिजिटल ऋण प्रसंस्करण प्रणाली की शुरुआत इसी बैंक के द्वारा की गई है दोस्तों। अगर बात करते हैं एचडीएफसी की, तो एचडीएफसी बैंक का हेडक्वार्टर भी मुंबई में है दोस्तों। और इसके चेयरमैन कौन है? तो इसके चेयरमैन की अगर बात करें, इसके चेयरमैन है शशिधर जगदीशन। और इसका जो टैगलाइन है दोस्तों, इसका टैगलाइन है we understand your world, we understand your world. ठीक है दोस्तों, तो आपको याद रखना है एच डी एफ सी का टैगलाइन क्या है, you we understand your world. और ये सारे जो क्वेश्चन है ये पूछे जाते हैं, इसीलिए आप लोगों के लिए ये फैक्ट भी हम करवा रहे हैं दोस्तों। और बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बड़ोदरा में है। और अगर इसका टैगलाइन आपसे पूछे तो इंडियाज इंटरनेशनल बैंक, क्या है? India's international bank. और अगर इसके चेयरमैन के बारे में पूछा जाए तो इसका चेयरमैन है मिस्टर संजीव कुमार, मिस्टर संजीव कुमार। ठीक है दोस्तों, मिस्टर संजीव कुमार। बात आती है एसबीआई की, तो एसबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा जी। और अगर आपसे पूछा जाए कि इसका टैगलाइन क्या है तो एसबीआई का टैगलाइन होता है सुरक्षा और भरोसा दोनों, सुरक्षा और भरोसा दोनों। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर चार बैंक थे और चारों के से रिलेटेड हम लोगों ने फैक्ट को भी किया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों एंटीबॉडी डिटेक्शन किट जिसका नाम है डीप कोवेन, डीप कोवेन किस संस्था के द्वारा तैयार किया गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है डीआरडीओ, यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, डीआरडीओ के द्वारा इसका, इस संस्था के द्वारा, डीआरडीओ के द्वारा डीप कोवेन नाम का एक एंटीबॉडी डिटेक्शन किट तैयार किया गया है दोस्तों। तो बात आती है अगर डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ का फॉर्मेशन कब हुआ था दोस्तों? डीआरडीओ का डीआरडीओ का फॉर्मेशन हुआ था उन्नीस सौ अंठावन में और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो न्यू दिल्ली में डीआरडीओ भवन। मोटो की बात करें अगर इसका, तो इसका मोटो संस्कृत में कहा जाता है बलस्य मूलम विज्ञानम, strengths origin is in knowledge. और अगर इसके चीफ के बारे में आपसे पूछा जाए डीआरडीओ का, तो इसके चीफ हैं जी सतीश रेड्डी साहब। ठीक है दोस्तों, तो बात आती है आईसीएमआर की, तो आईसीएमआर चूंकि हम लोग सारे फैक्ट को भी डिस्कस करते जा रहे हैं, तो आईसीएमआर जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में। ठीक है, और अगर इसके ये, ये पूछा जाए कि ये गवर्नमेंट बॉडी है या फिर एक प्राइवेट संस्था है, तो दोस्तों आईसीएमआर एक प्राइवेट संस्था है। इसकी संस्थापना 1911 ईस्वी में आईआरएफए नाम से हुई थी। फिर उन्नीस सौ उनचास में इसको आईसीएमआर से क्या किया गया, उन्नीस सौ उनचास में आईसीएमआर के नाम से रिप्लेस किया गया दोस्तों। तो ठीक है, अगला, अगला है एसआईआई यानी कि सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। ये एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है और इसका जो स्थापना हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ छियासठ में। कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ छियासठ में। और इसके जो संस्थापक थे यानी कि इसको, इसका जो फाउंडर थे वो थे साइरस एस पूनावाला। साइरस एस, एक मिनट, साइरस एस पूनावाला। ठीक है, और अगर आपसे अगर पूछे कि इस टाइम पे इसके सीईओ चेयरमैन कौन है दोस्तों, तो इसके सीईओ और चेयरमैन है आदार पूनावाला, आदार पूनावाला। बात करते हैं डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी की, तो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी जो है दोस्तों, इसका जो हेडक्वार्टर है वो हैदराबाद में है, इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ चौरासी में किसके द्वारा की गई थी? तो कल्लम अंजी रेड्डी के द्वारा। किसके द्वारा? के ए रेड्डी, कल्लम एनजी रेड्डी के द्वारा। और इसका जो को चेयरमैन है वो है जी वी प्रसाद। कौन है? G V Prasad, doctor, doctor, doctor Reddy's laboratory का। ठीक है दोस्तों, ये एक मिनट, हाँ, डॉक्टर जी वी रेड्डी का। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर बात आती है कि ये डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी को हम लोगों ने ऑप्शन में क्यों शामिल किया, तो सारे ऑप्शन क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो अब बात आती है डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी की, तो अभी जो स्पुतनिक वी वैक्सीन है इसका जो अगस्त के महीने से भारत में इसका प्रोडक्शन स्टार्ट होने वाला है और ये जो प्रोडक्शन किस कंपनी में होने वाला है, किस संस्था में होने वाला है, तो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी में होने वाला है दोस्तों अगस्त 2021 से। तो इसीलिए हमने डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, इसीलिए यहाँ पर इसको शामिल किया गया है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सबसे बड़ी इंडियन बेस्ड अंतर्राष्ट्रीय सबमरीन केबल सिस्टम का निर्माण कौन सी कंपनी कर रही है? ठीक है दोस्तों, तो इसका सही उत्तर है रिलायंस जियो। इसके, इसके बारे में तो सब कोई जानता है। तो रिलायंस जियो जो है ये जो है एक टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री है और इसका जो फाउंडर मतलब इसका स्थापना किया गया था 15 फरवरी 2007 में दोस्तों। और इसके फाउंडर कौन है? तो मुकेश अंबानी। और बात करते हैं अगर इसके हेडक्वार्टर की तो मुंबई में है दोस्तों। तो अडानी और टाटा और एयरटेल के बारे में सब कोई जानता है दोस्तों। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दूरदर्शन एक नई चैनल लॉन्च करने जा रही है, उस चैनल का नाम क्या है दोस्तों? सही जवाब है डीडी इंटरनेशनल। ठीक है दोस्तों, डीडी इंटरनेशनल जो है कि दूरदर्शन एक नई चैनल लॉन्च करने जा रही है। दूरदर्शन जो है इसका मोट्टो या इसका जो टैगलाइन है वो क्या है दोस्तों? सत्यम शिवम सुंदरम। दूरदर्शन का हेडक्वार्टर अगर पूछे तो न्यू दिल्ली इंडिया। इसके ऑनर के बारे में बात करें तो प्रसार भारती इसके ऑनर हैं और सीईओ की बात करें तो संदीप सिन्हा इसके सीईओ हैं दोस्तों। और अगर बात करते हैं डीआरडीओ का लॉन्च कब किए, सॉरी दूरदर्शन को लॉन्च कब किया गया था, तो दूरदर्शन को लॉन्च किया गया था 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए दोस्तों, एन एम एम एस नामक मोबाइल ऐप को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है दोस्तों? तो एन एम एम एस जो कि मोबाइल ऐप है इसको नरेंद्र सिंह तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर जो कि मंत्री हैं एग्रीकल्चर और फार्मर्स वेलफेयर के, ग्रामीण ग्रामीण विभाग के मंत्री हैं दोस्तों, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के मंत्री हैं। तो ये जो नरेंद्र सिंह तोमर साहब हैं, यहाँ पर दिख रहा होगा आप लोगों को, नरेंद्र सिंह तोमर ने एन एम एम एस नामक एक मोबाइल ऐप का क्या किया है, लॉन्च किया है। अच्छा, ये जो N M M S mobile app है ये किस लिए लॉन्च किया गया है दोस्तों? तो जो मनरेगा है, महात्मा गांधी जो रोजगार वाला जो मनरेगा है, तो उसके तहत जो मजदूर होंगे उसका जो अटेंडेंस लगाया जाएगा इसके तहत हम इस ऐप के थ्रू लगाया जाएगा, जिससे कि उसको पेमेंट देने में आसानी होगा। दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो प्राइवेट अस्पतालों में मुफ्त इलाज बीपीएल मरीज यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन मरीजों का घोषणा फ्री होगा, ठीक है, प्राइवेट अस्पतालों में। ये घोषणा किस राज्य की सरकार ने किया है? तो दोस्तों इसकी इसकी घोषणा की किया है हरियाणा राज्य सरकार ने, ठीक है, हरियाणा। तो यहाँ पर देखते हैं हरियाणा, आपको मैप में दिख रहा होगा हरियाणा, ठीक है दोस्तों। तो इस हरियाणा के बारे में अगर बात करें तो इसका जो सीएम है, इसका सीएम है मनोहर लाल खट्टर। और इसका अगर इसके गवर्नर के बारे में बात करेंगे तो गवर्नर है इसके सत्यदेव नारायण आर्य, सत्यदेव नारायण आर्य। बा, बात आती है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ। और अगर इसके गवर्नर के बारे में बात करते हैं तो इसके गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। बात आती है दोस्तों बिहार की, तो सीएम है नीतीश कुमार और इसके गवर्नर हैं फागू चौहान। उड़ीसा की बात आती है दोस्तों तो उड़ीसा के सीएम हैं नवीन पटनायक जी और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं प्रोफेसर गणेशी लाल, ठीक है, प्रोफेसर गणेशी लाल। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है एफआईएच यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, ठीक है, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन एथलीट समिति के अभी सदस्य बने हैं, कौन बने हैं दोस्तों? तो पीआर ब्रजेश बने हैं, ठीक है, पीआर ब्रजेश। यहाँ पर ऑप्शन है डीआर नरेंद्र बत्रा, थेरी वेल, ठीक है। तो डीआर नरेंद्र बत्रा जो है लगातार ये मतलब दूसरी बार, ठीक है, दूसरी बार इसको फिर से एफआईएच का प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है दोस्तों। और ये फोर्टी सेवेंथ नंबर के क्या है, प्रेसिडेंट है दोस्तों, डॉक्टर नरिंदर बत्रा, ठीक है। और थेरीवेल जो है इसके ये एफआईएच के क्या है, सीईओ है। अगर बात करते हैं एफआईएच के फॉर्मेशन के बारे में तो इसका फॉर्मेशन हुआ है सात जनवरी उन्नीस सौ चौबीस को, और ये सब भी पूछ लिया है जाता है दोस्तों। और ये कहाँ पर इसका स्थापना किया गया था, तो पेरिस फ्रांस में, ठीक है दोस्तों, पेरिस फ्रांस में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो लॉजेन स्विट्जरलैंड में। इसके मेंबर कितने हैं, एक सौ सैंतीस कंट्री है। ऑफिशियल लैंग्वेज इसकी क्या है, इंग्लिश और फ्रेंच। बात आती है इसके प्रेसिडेंट के, जो कि हम कर चुके हैं, डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव बत्रा। और सीईओ कौन है, थेरी वेल। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों भारत सरकार ने डीएपी फर्टिलाइजर सब्सिडी पर कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है एक सौ चालीस परसेंट की बढ़ोतरी की है। तो दोस्तों ये जो डीएपी है ये डाई अमोनियम फास्फेट, ठीक है, डाई अमोनियम फास्फेट एक फर्टिलाइजर है जिसका कि विश्व में बहुत ज़्यादा यूज अगर किसी फर्टिलाइजर का फार्मर्स के द्वारा, किसानों के द्वारा किया जाता है तो यही फर्टिलाइजर है दोस्तों। और इसके सब्सिडी पर भारत सरकार ने 140% की बढ़ोतरी की है दोस्तों। तो ये बहुत ही खुशी की बात है, ठीक है, 140% की बढ़ोतरी कर दी है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण अनाथ हुए बच्चों को पंद्रह सौ रुपये प्रति माह देने की घोषणा की है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है पंजाब। और बात आती है पंजाब की, तो यहाँ पर ये देखिए आप पंजाब, ठीक है, ये पंजाब का वाला रीजन है। और पंजाब के गवर्नर कौन है? वीपी सिंह बदनौर। और चीफ मिनिस्टर यहाँ के कौन है? अमरिंदर सिंह, इंडियन नेशनल कांग्रेस से बिलोंग करते हैं दोस्तों। और यहाँ का लेजिस्लेचर कैसा है? तो यूनिकैमरल, मतलब कि यहाँ पर केवल विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है। विधानसभा में यहाँ पर सीट कितना है दोस्तों? 117 सीट है। पार्लियामेंट्री जो है, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में अगर बात करें तो लोकसभा में यहाँ तेरह सीट है और राज्य राज्यसभा में सात सीट है। अगर इसके हाई कोर्ट के बारे में बात करें तो पंजाब एंड हरियाणा कोर्ट है दोस्तों, हाई कोर्ट यहाँ पर है। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं हरियाणा की, तो हरियाणा के जो सीएम है, आप लोगों को यहीं पर सीएम और गवर्नर भी याद कर लेना है। हरियाणा के सीएम है मनोहर लाल खट्टर और यहाँ के गवर्नर कौन है दोस्तों? तो यहाँ के गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य। बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, सीएम आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। बात आती है महाराष्ट्र की, तो यहाँ के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ के सीएम कौन है दोस्तों? उद्धव ठाकरे जी। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। भारत सरकार ने किस देश के साथ मिलिट्री कोऑपरेशन को लेकर एक MOU memorandum of understanding sign किया है दोस्तों? तो इसके सही जवाब है ओमान। यहाँ देखिए ओमान, ठीक है, ये जो आपको दिख रहा है अरब, ये अरब वाले रीजन में ये है ओमान। और ओमान का जो कैपिटल है दोस्तों, ओमान का कैपिटल है मस्कट, मस्कट। और यहाँ का करेंसी क्या है? तो ओमानी रियाल। ठीक है दोस्तों, कतर का बात आता है तो कतर का कैपिटल है दोहा और यहाँ का जो करेंसी है दोस्तों कतर का है कतरी रियाल। इजराइल की बात आती है तो इजराइल का राजधानी है दोस्तों जेरूसलेम, यहाँ की करेंसी है न्यू सेकेल। तो याद रखना है दोस्तों, सऊदी अरेबिया की अगर बात आती है दोस्तों तो यहाँ का कैपिटल है रियाद और यहाँ का करेंसी क्या है तो सऊदी रियाल। ठीक है दोस्तों, अगर बात करें सऊदी के किंग के बारे में तो सलमान है और यहाँ का क्राउन प्रिंस कौन है तो मोहम्मद बिन सलमान। तो दोस्तों आज के सारे इंपॉर्टेंट current affairs हमने इस वीडियो में कवर करा है। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आप अगर हमारे वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलेगी दोस्तों, और आपके लिए और अच्छे से रिसर्च करके कंटेंट लाने के लिए हम लोग क्या होंगे, मोटिवेट होंगे। और आपके लिए क्या होगा कि हम लोग इतना मेहनत करते हैं दोस्तों, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। आपके लिए हमारे चैनल पर सारे कोर्स कोर्सेज कराए जा रहे हैं दोस्तों, JPSC, BPSC, RRB JE, RRB NTPC, R group D, UPSI, Bihar SI का प्रिपरेशन कराया जा रहा है दोस्तों। तो क्या करना है आप लोगों को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपका प्यार हमें मिलता रहा तो हम आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाते रहेंगे और इसमें बहुत ज़्यादा कंट अगर आप हमारे चैनल को में कमेंट करते हैं तो हमें पता चलेगा कि आप हमें मोटिवेट कर रहे हैं और आपके लिए कंटेंट हम लोग रिसर्च कर कर लाते रहेंगे दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले दिन के current affairs के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए अलविदा।